Hello Friends, अगर आपको भी nd ईयर या फिर 3rd ईयर में एडमिशन लेना है, यूजी की बात करेंगे, साथ ही बात करेंगे पीजी की, BA BSc BCom, M M S C M com, BCA की बात करेंगे, तो अगर आपको भी 2nd ईयर में एडमिशन लेना है या फिर आपको 3rd ईयर में एडमिशन लेना है तो आपके एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं, आपकी फ़ी कटनी शुरू हो गई है। कैसे आपको फ़ीस जमा करवानी है, आपकी फ़ीस जमा होनी भी शुरू हो गई है। क्या कुछ प्रोसेस रहने वाला है इस बार 2021-22 सेशन का, उसकी बात हम करेंगे। तो जो भी स्टूडेंट वेट कर रहे थे एडमिशन का कि उनके एडमिशन कब से स्टार्ट होंगे 2nd ईयर के, BA BSc BCom, M M S C M com के, साथ ही जो स्टूडेंट थे बीसीए के स्टूडेंट थे वो वेट कर रहे थे कि उनके 2nd ईयर के एडमिशन कब से स्टार्ट होंगे, 3rd ईयर के एडमिशन कब से स्टार्ट होंगे, BA B S C B com के फाइनल ईयर के एडमिशन कब से स्टार्ट होंगे, तो उन सब के एडमिशन है वो स्टार्ट हो चुके हैं। क्या कुछ इस बार प्रोसेस रहने वाली है उसकी बात करेंगे, साथ ही कैसे आपको अपनी फीस जमा करवानी है, क्या लिंक आया है इस बार, वो सभी डाउट आपके क्लियर करने वाले हैं। तो जो स्टूडेंट वेट कर रहे थे ऑनलाइन पेमेंट करने का, ऑनलाइन मोबाइल से कैसे फी पेमेंट करें और कैसे अपना जो है फॉर्म भरें कॉलेज एडमिशन के लिए, तो उन सबको मैं बता दूं कि इस बार जो भी आपकी फीस जमा होगी, यानी जो भी आपकी फीस कटेगी, वो आपकी ऑफलाइन ही कॉलेज में जमा होगी, ऑनलाइन किसी भी प्रकार से आपकी फीस जमा नहीं होगी। तो B A B S C B com, साथ ही B C A, M M S C M com के जो भी 2nd ईयर के स्टूडेंट हैं उनको मैं बता दूं कि आपकी फ़ी ऑनलाइन जमा नहीं होगी इस बार, ऑफलाइन आपको जाके कॉलेज में जमा करवानी है। आपको अपनी फ़ी लेके जानी है, जितनी आपकी फ़ीस होगी 2200 से और 2500 के आसपास जो बीए के स्टूडेंट हैं उनकी बीए बीएससी बीकॉम की फ़ीस रहेगी, साथ ही बीसीए की फ़ीस 5000 के आसपास रहेगी। तो आपको अपनी फ़ीस लेकर कॉलेज में जाना है, ऑफलाइन आपकी फ़ीस जमा होगी। क्या प्रोसेस रहेगा, प्रोसेस की बात करें तो आपको मैं बता दूं तो गवर्नमेंट कॉलेज अटेली के जो भी स्टूडेंट है वो देख लें। गवर्नमेंट कॉलेज अटेली के जो स्टूडेंट है उनको सबसे पहले ये जो है जो अपना फॉर्म है वो फिल करना है पूरा। ये फॉर्म फिल करने के बाद आपको कॉलेज में अपनी फ़ीस जमा करवानी है, इसके साथ आपको अपने डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं। तो जो भी आपकी फ़ीस जमा होगी ऑफलाइन जमा होगी। बात करें अहीर कॉलेज की, नारनौल कॉलेज की या अदर जो कॉलेज बच गए Haryana के किसी भी यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए, उन सब की फ़ीस कैसे जमा होगी, तो सभी स्टूडेंट जो 2nd ईयर और 3rd ईयर में एडमिशन का वेट कर रहे थे उन सभी की फीस ऑफलाइन जमा होने वाली है इस बार। ये फॉर्म आपको भर के लेके जाना है। अगर आप नारनौल कॉलेज से हैं तो यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज नारनौल आ जाएगा, अहीर कॉलेज के हैं गवर्नमेंट कॉलेज अहीर आ जाएगा। सेशन 2021-22 आएगा यहाँ पर, सेशन 2021-22 और एप्लीकेशन फॉर एडमिशन ये आपको जो है व्हाट्सएप पर मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। व्हाट्सएप के जो ग्रुप का लिंक मैंने नीचे दे दिया है, आप मुझको व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। इसी के साथ आपको कैसे ये फॉर्म फिल करना है गवर्नमेंट कॉलेज अटेली के जो स्टूडेंट है वो देख लें। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपनी क्लास डालनी है, आप किस क्लास के स्टूडेंट है और आपका कोर्स क्या है। तो 2nd ईयर के स्टूडेंट है बीए के, तो यहाँ पर आपको डाल देना है बीए 2nd ईयर। उसके बाद सेमेस्टर, कौन सा सेमेस्टर है आपका, थर्ड या फिफ्थ। उसके बाद आपका नेम, उसके बाद आपके एक रोल नंबर, रोल नंबर आपके जो I card पे है कॉलेज रोल नंबर वो डालने हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या डालना है, आपको अपना फादर नेम, मदर नेम, उसके बाद आपकी कैटेगरी क्या है, S C, B C, O B C, E W S general, वो यहाँ पर डालनी है। उसके बाद आपकी कास्ट क्या है, उसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, आपकी डोमिसाइल Haryana की है या फिर और अदर स्टेट की है। उसके बाद यहाँ पर अपने आधार नंबर आपको डालने हैं। आधार नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको जो है अपने बैंक अकाउंट का नंबर, फिर आपका आईएफएससी कोड, उसके बाद आपका बैंक नेम, एनसीसी एनएसएस है या नहीं, मोबाइल नंबर, उसके बाद आपका एड्रेस। तो जो भी स्टूडेंट वेट कर रहे थे उन सभी की फीस ऑफलाइन कल से शुरू हो जाएगी जमा करनी। तो कॉलेज आपकी ऑफलाइन फीस जमा करेंगे। लास्ट डेट की बात करें, लास्ट डेट क्या रहेगी? तो अगर आप अहीर कॉलेज से हैं या फिर नारनौल कॉलेज से हैं या फिर अटेली कॉलेज से हैं या फिर महेंद्रगढ़ के किसी भी कॉलेज से हैं तो आपको सबसे पहले ये फॉर्म फिल करके लेके जाना है और इस फॉर्म के साथ आपको अपनी जो है फ़ी लेके जानी है और साथ ही डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं। डॉक्यूमेंट कौन कौन से होने वाले हैं, डॉक्यूमेंट की बात हमने कल भी कर ली थी, लेकिन मेनली फिर से बता दिया आपको। एडमिशन फॉर्म की कॉपी जो अभी मैंने ओपन किया हुआ था, उसके बाद आपकी fees receipt, fees receipt college ही आपको प्रोवाइड कराएगा, ये आपकी कॉलेज में ही मिलेगी आपको। उसके बाद रेड क्रॉस पेमेंट सौ रुपये की आपकी फीस होती है, टेंथ ट्वेल्थ की फोटोकॉपी, उसके बाद जो आपका लास्ट रिजल्ट आया था, अगर आप फर्स्ट nd ईयर के स्टूडेंट हैं तो आपको टेंथ ट्वेल्थ की ही लगानी है। अगर आप फाइनल ईयर में एडमिशन लेना है आपको तो आपकी थर्ड सेमेस्टर की रिजल्ट की फोटोकॉपी लगेगी। उसके बाद आपकी कैटेगरी सर्टिफिकेट, डोमिसाइल Haryana की इनकम सर्टिफिकेट, आधार कार्ड की फोटोकॉपी, और उसके बाद बात करें अदर डॉक्यूमेंट, अदर डॉक्यूमेंट में आपका बदल बदल जो है सॉरी बच जाता है वोटर कार्ड, पासबुक, दो फोटो, फैमिली आईडी और साथ ही आपका I card. I card main नहीं है, अगर आप के पास आई कार्ड नहीं है तो कोई बात नहीं। लास्ट डेट की बात करें तो कल से आपके एडमिशन होने आज से थे, लेकिन आज जो कॉलेज में है मीटिंग वगैरह थी, लगभग कॉलेज में मीटिंग थी, अहीर कॉलेज में भी मीटिंग थी और अटेली के और नारनौल कॉलेज में भी जो टीचर्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, उनकी मीटिंग थी। तो कल से आपके एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे। लास्ट डेट की बात करें, अभी तक कोई भी लास्ट डेट नहीं आई है कॉलेजों की तरफ से, जो आपके कॉलेज हैं उनकी तरफ से कि लास्ट डेट ये रहेगी, अभी तक कुछ भी लास्ट डेट नहीं आई है। तो कल से आपके एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे, ऑफलाइन आपकी फीस जमा होगी और साथ ही ये आपको फॉर्म है फिल करके लेके जाना है। इसमें क्या भरना है आपको, इसमें आपको अपनी सब्जेक्ट भरनी है, आपके पास लास्ट ईयर क्या क्या सब्जेक्ट थे, और इसमें आपका टेंथ ट्वेल्थ फर्स्ट सेम का रिजल्ट, सेकंड सेम का रिजल्ट, थर्ड सेम का रिजल्ट, वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद आपको नीचे अपने पेरेंट्स के साइन करवाने हैं, यहाँ पर पेरेंट्स के सिग्नेचर, उसके बाद यहाँ पर आपके स्टूडेंट के सिग्नेचर होंगे। तो ये आपके मेंबर जो है गवर्नमेंट कॉलेज के, वो आपके खुद अब इनको जो है अप्रूव कर देंगे। तो कल से आप अपना एडमिशन है कॉलेज में ले सकते हैं, ऑफलाइन फीस जमा होगी, किसी भी तरह से ऑनलाइन फी नहीं होगी। कितनी फीस रहेगी और लास्ट डेट क्या रहेगी दोबारा बता दूं तो लास्ट डेट अभी तक कुछ भी नहीं है। फीस कितनी रहेगी उसकी बात करें तो फीस जो बीए के स्टूडेंट हैं, बीए के स्टूडेंट की लगभग 2100 से स्टार्ट होकर 2400 के बीच में फीस रहेगी। उसके बाद b.sc की बात करें नॉन मेडिकल की, नॉन मेडिकल की 2200 से 2500, मेडिकल की बात करें मेडिकल की 2300 से 2700, साथ ही b.com की भी 2300 से 2700 रहने वाली है। और जो bca के स्टूडेंट है, बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन के जो स्टूडेंट है, उनकी फीस लगभग 5000 के आसपास कटेगी। उनकी फ़ीस ज़्यादा रहती है, वैसे भी उनकी फ़ीस लगभग पाँच हज़ार से और छप्पन सौ के आसपास उनकी फ़ीस है जो कटने वाली है। तो जो स्टूडेंट वेट कर रहे थे अपना एडमिशन का, कल से उनके एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं, वो कॉलेज में जाके ऑफलाइन फ़ीस जमा करवा सकते हैं। साथ ही उनको ये फॉर्म अपना साथ लेके जाना होगा, उसके बाद अब अपनी फ़ीस जो है ऑफलाइन कॉलेज में जमा करवाएंगे। अगर अब भी आपका कोई डाउट है कॉलेज एडमिशन के रिगार्डिंग nd ईयर और 3rd ईयर के स्टूडेंट, आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं या फिर, अ, जो कमेंट भी है कर सकते हैं, आपके कमेंट का रिप्लाई आपको जल्द ही मिल जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a good day, wait for next video.